जय हिंद साथियों, इकोनॉमिक्स क्लास में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है चैन सिंह और आज हम समझेंगे दोस्तों मूल्य निर्धारण में समय तत्व के महत्व को। हमने क्या पढ़ लिया शुरू में कि मांग शक्ति और पूर्ति शक्ति के द्वारा ही साम्य कीमत का निर्धारण होता है। तो साम्य कीमत के निर्धारण में पूर्ति अधिक महत्व निभाती है या फिर अधिक भूमिका मांग की होती है, तो दोनों को हमें समझना जरूरी होता है। और ये चीज़ अभी तक हमने नहीं पढ़ी है, इसका कोई महत्व हमने नहीं देखा है। अब इसी के महत्व को या फिर इस प्रकार का प्रश्न जब उठा तो मार्शल ने क्या किया, सबसे पहले ये कहा कि जब दोनों में कौन सी शक्ति का अधिक प्रभाव है ये देखने के लिए हमें समय महत्व को इसमें जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इन दोनों शक्तियों को समायोजित होने के लिए कुछ समय लगता है। समायोजित होने के लिए कुछ समय लगता है, मतलब कि हमने क्या समझा, जब ग्राफ पर हमने ये देखा कि दोनों बराबर हो जाती हैं तब जाके क्या होता है, साम्य बिंदु का निर्धारण होता है या संतुलित कीमत का निर्धारण होता है। अब ये बराबर कब होंगी, इसके लिए कुछ समय लगेगा। अब मान लीजिए पूर्ति यहाँ पर हो रही है, मांग यहाँ पर हो रही है, तो क्या ये बराबर है? नहीं है, ये इस बिंदु पर बराबर हुई है, तो इसमें कुछ समय लगेगा ना पूर्ति में और जो मांग है उसको बराबर होने में। तो समय एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जिसके द्वारा कीमत का निर्धारण होता है। तो सबसे पहले मार्शल ने क्या किया है, समय को तीन भागों में बांट दिया है। पहला भाग है अति अल्पकाल, ये चीज़ हमें ध्यान रखना है, अति अल्पकाल। दूसरा अल्पकाल, उससे थोड़ा सा बड़ा। उसके बाद तीसरा दीर्घकाल, दीर्घकाल मतलब कि लंबा समय। अब इन तीनों समय में पूर्ति और जो मांग है वह अलग-अलग होती है और क्या होती है, उसकी स्थिति भी परिवर्तित होती है। अब देखिए जैसे कि हम अल्पकाल में जाएं, देखिए इन तीन फैक्टर के अलावा हमें कुछ चीज़ें और यहाँ पर ध्यान रखनी होंगी। पहले का जो चैप्टर है वो हमें रिवाइव करना पड़ेगा थोड़ा सा। इसमें देखिए जो हमने पैमाने के प्रतिफल पड़े हुए हैं वो भी हमें क्लियर होना चाहिए, पैमाने के प्रतिफल, उत्पादन या फिर पूर्ति, ये भी हमें अच्छे से समझना, समझना होगा। यदि ये हमें क्लियर है तो हम आसानी से समझ जाएंगे। इसके बाद साधन, साधनों में जो परिवर्तन होता है तो उत्पादन और साधन, ये दो चैप्टर भी यहाँ पर हमें क्लियर होना चाहिए, तब जाकर इस स्थिति को हम और आसानी से समझ में आ जाए, समझ सकेंगे। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, दोनों का मेल होता है, सभी चीज़ों का मेल होता है। देखिए किस प्रकार से मेल होता है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं अति अल्पकाल की। अति अल्पकाल में हमें सभी सिचुएशन को पहले समझना होगा। कौन-कौन सी सिचुएशन को? मांग, तो बाजार में देखिए मांग तो परिवर्तित होती रहती है, अधिक भी हो सकती है या बढ़ भी सकती है। तो अति अल्पकाल में मांग कैसी रहती है? परिवर्तनशील रहती है।
ये चीज़ हुई। मांग तो परिवर्तित होती रहती है, मांग तो एक दिन में भी बढ़ सकती है, कम हो सकती है, तो मांग परिवर्तनशील रहती है। और यदि हम पूर्ति की बात यहाँ पर करते हैं अल्पकाल में, यदि पूर्ति वाले हम चैप्टर में जाएंगे तो अल्पकाल में पूर्ति में अधिक परिवर्तन नहीं कर सकते, पूर्ति में हम कम परिवर्तन कर पाएंगे, क्योंकि अल्पकाल में अब मान लीजिए जैसे हमने उदाहरण लिए हुए थे कि बहुत बड़ा ऑर्डर आ जाता है, उसे दो दिन में हमें कंप्लीट करना है, तो हम कब कर पाएंगे? जब हमारे पास मशीनरी होगी। यदि मशीनरी नहीं होगी तो हम फिर उत्पादन नहीं बढ़ा पाएंगे। तो उत्पादन और साधनों का यहाँ पर संयोग होता है, तब जाके हम पूर्ति कर पाते हैं। तो पूर्ति अल्पकाल में कैसी रहती है? लगभग स्थिर रहती है, तो स्थिर मानकर ही हमें चलना है, इसमें हम परिवर्तन नहीं कर सकते। दूसरी चीज़, अल्पकाल में जो जल्दी नष्ट होने वाली वस्तुएं रहती हैं उनको भी हमें ध्यान रखना है। जैसे टमाटर हुआ, खाने पीने के चीज़ें हुई, दूध हुआ, इनका अल्पकाल ही रहता है और अल्पकाल में इनकी मांग परिवर्तित रहती है। लेकिन पूर्ति कैसी रहती है? बेलोचदार रहती है, उसमें लोच नहीं रहती, उसमें हम परिवर्तन नहीं कर सकते। देखिए जैसे टमाटर हैं, टमाटर को एक या दो दिन लगेंगे, रख सकते हैं हम, फिर फ्रिज में रख सकते हैं, उनकी बिक्री नहीं करेंगे तो फिर वो जल्दी नष्ट हो जाएंगे। ये चीज़ भी हमें समझ के रखना है अति अल्पकाल में। और साधन, ये सब किस में भूमिका निभाते हैं? उत्पादन और साधन पूर्ति में। तो दो चीज़ हमने समझ ली, बस यही हमारे लिए मुख्य है। दोनों चीज़ों के द्वारा ही साम्य कीमत या फिर संतुलित कीमत का निर्धारण होता है। तो पूर्ति बेलोचदार रहती है और मांग लोचदार रहती है। अब इसका ग्राफ हम किस प्रकार से बनाएंगे? अब ग्राफ हमने समझ लिया तो अल्पकाल में जो समय फैक्टर है उसको हम समझ सकते हैं, समय तत्व को हम समझ सकते हैं। अब देखिए क्या होता है, अति अल्पकाल वह अवधि होती है जिसमें कुल पूर्ति तो कैसी रहती है? स्थिर रहती है। अति अल्पकाल में समय इतना कम होता है कि उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन करना संभव नहीं होता, उत्पादन हम बढ़ा नहीं सकते हैं। इस दृष्टि से नाशवान जो वस्तुएं रहती हैं, अति अल्पकाल या फिर बाजार, ये भी क्या है, छोटी अवधि का है। अति अल्पकाल में पूर्ति स्थिर रहती है, इसलिए वस्तु की जो कीमत होती है, वस्तु की जो कीमत होती है वह प्रमुख रूप से क्या करती है, मांग के द्वारा निर्धारित होती है। मांग का अधिक महत्व होता है। अब जैसे हम ग्राफ यहाँ पर बनाएं, दोनों स्थितियों को हम ग्राफ पर प्रेजेंट करेंगे तो हम आसानी से इसको समझ सकते हैं। ये हमारा एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस। वाई एक्सिस पर हम हमेशा कीमत को ले रहे हैं अभी इस चैप्टर में, तो ये हमें ध्यान रखना है, कल भी ये चीज़ हम बोल चुके हैं। तो ये मांग हो गया और यहाँ पर पूर्ति हो गई, ठीक है।
ये दोनों चीज़ें हमने लिख ली। यहाँ पर क्या होता है, शून्य होता है। अब दोनों के ग्राफ हमें मालूम है कि किस प्रकार के बनते हैं। देखिए ये हो, ये जो ऊपर हमने समझा हुआ है इस प्रकार से मैं नीचे कर लेता हूँ। ये सीधा ग्राफ बनता है पूर्ति का, एस एस वक्र होता है, और इस प्रकार का ग्राफ बनता है मांग का, डिमांड का। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ये दोनों कंडीशन याद रखना है, दोनों सिचुएशन याद रखना है कि अल्पकाल में होता क्या है आखिर। तो पूर्ति कैसी होती है, स्थिर होती है। अब पूर्ति का यदि स्थिर है तो मान के चलिए ये क्यू मात्रा है पूर्ति की बाजार में उपलब्ध है, तो ये स्थिर है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हम एक सीधा सा एस एस वक्र बना देते हैं। ये क्या हो गया हमारा, पूर्ति का हो गया। अब परिवर्तन किस में करना है, सिर्फ मांग में। मांग में परिवर्त, मांग परिवर्तित है, लोचदार है, तो मांग को हम क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अब अल्पकाल में जो संतुलित कीमत होती है उसका निर्धारण किसके द्वारा होता है, मांग के द्वारा। अब देखिए, मान लीजिए ये एक मांग वक्र है, डीडी वक्र है, ये मूल वक्र है। कौन सा है, मूल वक्र। अब ये मूल वक्र है तो इस स्थिति में हम देखें तो यहाँ पर यदि इस बिंदु को हम मिलाते हैं तो ये तो कीमत होगी हमारी और ये होगा साम्य बिंदु। ये एक चीज़ हमें समझ में आ गई, पहली स्थिति। जो दोनों स्थितियां हैं अति अल्पकाल में वो हमने यहाँ पर बना दी है कि भाई पूर्ति तो कैसी होगी, स्थिर होगी, क्योंकि पूर्ति में हम परिवर्तन नहीं कर सकते। पूर्ति को हम कब बढ़ा सकते हैं, जब हमारे पास साधन हो और समय हो। अब अति अल्पकाल बहुत छोटा समय होता है, उसमें हम ना ही साधन बढ़ा सकते हैं ना ही उत्पादन की मात्रा बढ़ा सकते हैं। ये चीज़ हम पहले पीछे समझ चुके हैं। अब क्या करेंगे, ये जो कीमत है यही कीमत क्या होगी, संतुलित कीमत होगी। अब संतुलित कीमत में परिवर्तन कब होगा अति अल्पकाल में, जब मांग बढ़ेगी या कम होगी। यदि बढ़ेगी तो ग्राफ इस प्रकार का बन जाएगा, ये डी डी वन हो जाएगा। मान लीजिए मांग बढ़ गई है तो ये डी डी वन हमारा ग्राफ हो गया है। अब बढ़ गई है तो संतुलन कीमत कहाँ पर पहुँच गई है, यहाँ पर। अब इस बिंदु को हम यहाँ से मिलाते हैं तो पी वन हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक यदि हम देखें तो ये क्या हो गया है, कीमत बढ़ गई है। मतलब कि अति अल्पकाल में वस्तु की मांग में वृद्धि होने पर क्या हो जाता है, कीमत बढ़ जाती है, क्योंकि पूर्ति स्थिर रहती है। इसके बाद एक ग्राफ नीचे भी बनाकर देख लेते हैं, ये डी डी टू हो गया। इसमें क्या देख रहे हैं, यहाँ तो ऊपर की तरफ हमने मांग को बढ़ाया था, यहाँ नीचे की तरफ मांग को क्या किया है, कम किया है। कम किया है तो संतुलन बिंदु कौन सा हो गया है, ये वाला। अब यहाँ से हम कीमत को यदि देखें तो ये पी टू कीमत हो गई है और पहले जो कीमत थी पी, उससे क्या हो गई है, ये कम हो गई है।
अब यहाँ पर दोनों स्थितियाँ हमने देख ली हैं, तो क्या हमारा निष्कर्ष निकल के आता है? यदि मांग बढ़ जाती है तो कीमत भी बढ़ जाएगी, यदि मांग कम हो जाती है तो कीमत भी घट जाएगी। यही सारा प्रकरण और यही सारा जो निष्कर्ष है हमारा इस चित्र के द्वारा निकल के आया है, इस ग्राफ के द्वारा निकल के आया है। तो अति अल्पकाल में मांग बढ़ेगी, बढ़ेगी, कीमत भी बढ़ेगी, और मांग घटेगी, कीमत भी घटेगी। इस प्रकार से ये प्रभाव होगा। ठीक है, तो अति कल अल्पकाल में संतुलन कीमत पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ेगा कि यदि मांग बढ़ जाएगी तो कीमत भी बढ़ जाएगी, संतुलित कीमत भी बढ़ जाएगी, और मांग घट जाएगी तो संतुलित कीमत भी घट जाएगी, क्योंकि पूर्ति उस समय किस प्रकार की रहती है, स्थिर रहती है। ये पहली सिचुएशन है, इसको हमें अच्छे से समझ लेना है। निष्कर्ष के रूप में ये दो बातें हमें ध्यान रखनी है। इतना समझ में आ गया?